नेशनल फिल्म फेस्टिवल के बाद अब Shahrukh Khan को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में सम्मानित किया जाने वाला है। वेल क्या है ये पूरी अपडेट, चलिए बताते हैं आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं सृष्टि आप सबका स्वागत करती हूँ bollywood spy में। वेल जैसा कि आपको बता दूं कि Shahrukh Khan को किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है और ऐसे में Shahrukh Khan ने खुद की और साथ ही साथ बॉलीवुड इंडस्ट्री की ऐसी नाम बढ़ाई है जो कि कहीं ना कहीं अपने ओहदे में बहुत ज़्यादा बड़ा है। आपको बता दूं कि रिसेंटली ही ये खबरें सामने आई हैं कि Shahrukh Khan को red sea international film festival के दूसरे सीज़न में सम्मानित किया जाने वाला है एज ए एक्टर, और ये अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है। आपको बता दूं कि Shahrukh Khan इसके एक्सपीरियंस को लेकर भी खुद की सोच जो है वो शेयर करते नजर आए हैं। काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है Shahrukh Khan और साथ ही साथ खुद में बहुत ज़्यादा प्राउड भी फील कर रहे हैं। ऐसे में आपको बता दूं कि ये फिल्म फेस्टिवल जो है वो लाल सागर में शुरू किया जाएगा। लगभग फर्स्ट ऑफ दिसंबर से टेंथ ऑफ दिसंबर तक ये फेस्टिवल चलने वाला है। और इसके साथ साथ अगर हम इस फिल्म फेस्टिवल की बात करें तो टोटल इस फिल्म फेस्टिवल में 41 लैंग्वेजेस रहेंगे, जिसमें कि 61 कंट्रीज़ के 131 फीचर और शॉर्ट फिल्में दिखाई जाएंगी। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो फिलहाल Shahrukh Khan की सऊदी अरेबिया में ही एक फिल्म की शूटिंग भी चल रही है। वेल आखिरकार Shahrukh Khan के इस बड़े मुकाम को लेकर आपके क्या कुछ रिएक्शन है, आपके क्या कुछ रिया सॉरी वेल Shahrukh Khan की ऊंचाइयों को लेकर और साथ ही साथ उनके ओहदे को लेकर ये बड़ा मुकाम जो उन्होंने हासिल किया है, इस पर आपके क्या कुछ रिएक्शन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।